जैसे धन की वृद्धि नहीं हो रही है, घर में धन नहीं रुकता है, या कर्जा हो गया है, या कोई संपत्ति आनी है और रुकी हुई है, के लिए ये बहुत ही अच्छा कार्य करती है। राधे राधे। गुरु कृपा आशीर्वाद है आप लोगों को, मेरा बहुत सारा प्रेम आप लोगों को। आप लोग बहुत सारे भक्तों ने लिखा है साबर मंत्र, लक्ष्मी साबर मंत्र। साबर मंत्र सदियों से हमारे समाज के अंदर, हमारे साधु समाज में और गांव में सब जगह ये बहुत प्रसिद्ध है। इसमें बहुत ही सरल शब्द होते हैं जिसको आप देहाती भाषा भी बोलते हैं। और ये साबर मंत्र बहुत फास्ट, बहुत ही तेज़ी से असर करते हैं, क्योंकि आपका लैंग्वेज इसके साथ जुड़ा होता है। आपकी भाषा, आपकी धारणा, आपका प्रोनाउंस जो कहते हैं उच्चारण शक्ति, ये सब इसमें जुड़े होते हैं और बहुत ही जल्दी असर करता है ये। साबर मंत्र के कुछ नियम होते हैं। अगर साबर मंत्र सिद्ध करना हो तो साबर मंत्र को सिर्फ याद कर ले तो ही ये सिद्ध हो जाते हैं और प्रयोग के लायक हो जाता है ये, और काम भी करता है। साबर मंत्र की विशेषता है कि अधिकतर इसका जाप ब्रह्म मुहूर्त में और संध्या काल में किया जाता है। कुछ साबर मंत्र ऐसे भी हैं जो रात्रि काल में जाप किए जाते हैं। साबर मंत्र को कभी लिखना नहीं चाहिए, लिखने से ये किलित हो जाता है। किलित अर्थात काम करना बंद कर देता है। इसीलिए साबर मंत्र हमेशा शब्द से बर, साबर, साबर का मतलब आपको हम समझा रहे हैं। साबर शब्द को जिसने वर्ण किया वो धारण कर ले, इसीलिए इसको साबर कहा गया। इसको कहीं लिखने का वर्जित है, क्योंकि साबर मंत्र लिखते ही किलित हो जाता है और काम नहीं करता। तो मैं आपको लक्ष्मी साबर मंत्र बताने जा रहा हूँ। इसमें मंत्र है, ध्यान से सुनिएगा।
लक्ष्मी माई सत की सवाई, आओ चेतो करो भलाई, मेरी भलाई ना करो तो सात समुंदर की दुहाई, नवनाथ चौरासी सिद्धों की दुहाई, दुहाई गुरु जी की। अब इस मंत्र में आप जब जप करेंगे, जैसे हम जप करते हैं तो कैसे जप करना है? लक्ष्मी माई सत की सवाई, आओ चेतो करो भलाई, मेरी भलाई ना करो तो सात समुंदर की दुहाई, नवनाथ चौरासी सिद्धों की दुहाई, दुहाई गुरु जी की। थोड़ा अटपटा है लेकिन काम भी फटफटा है, एकदम जल्दी तेज़ी से काम करते हैं ये, क्योंकि फटाफट करने वाले सुने हैं ना आप, सब लोग बोलते हैं जल्दी जल्दी करो। तो Laxmi mantra बहुत ही सुंदर है ये, लेकिन लिखना नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। लक्ष्मी माई सत की सवाई, आओ चेतो करो भलाई, मेरी भलाई ना करो तो सात समुंदर की दुहाई, नौ नाथ चौरासी सिद्धों की दुहाई, दुहाई गुरु जी की। तो लक्ष्मी माई, अब आपका इसका मैं मतलब समझा देता हूँ। लक्ष्मी माई, माता लक्ष्मी, सत की सवाई, लक्ष्मी माई सत की सवाई। ये सत जो शब्द है ये साबर मंत्र में बहुत आता है। सत मतलब सत्य, सवाई का मतलब है सिद्धि देने वाली और सिद्ध होने वाली, मेरी इच्छा को पूरा करने वाली। लक्ष्मी माई सत की सवाई, आओ चेतो करो भलाई। हे माता जी आप आइए, चेतो, चेतो मतलब चैतन्य हो करके, मेरी बात को सुन करके करो भलाई। मैंने जो प्रार्थना किया है मेरा कल्याण करिए, मेरी आवाज़ सुनिए, मेरी प्रार्थना सुनिए और मेरा भलाई करिए। लक्ष्मी माई सत की सवाई, आओ चेतो करो भलाई, मेरी भलाई ना करो तो सात समुंदर की दुहाई। अगर आप मेरी भलाई नहीं करेंगी तो सात समुंदर की दुहाई है। दुहाई बोलते हैं एक तरह से जैसे आपने सुना होगा, मैं अपने पूर्वजों की दुहाई देता हूँ, मैं अपने इष्ट देवता की दुहाई देता हूँ, मतलब एक तरह का ये संकल्प है, एक तरह का ये प्रक्रिया है उत्तेजना भरने के लिए। तो सात समुद्र, समुद्र से लक्ष्मी जी की उत्पत्ति है। समुद्र ही उनके पिता हैं और समुद्र में है उनकी माता भी हैं, चंद्रमा उनके भाई हैं। तो सात समुद्र की दुहाई इसलिए दिया गया है यहाँ कि उनकी उत्पत्ति समुद्र से है। सात समुद्र की दुहाई, नौ नाथ चौरासी सिद्धों की दुहाई। नौ नाथ आपने सुना होगा कि गुरुदेव गोरखनाथ जी की वाणी, तो गोरखनाथ जी अकेले नहीं थे, नौ नाथ थे ये, और इनके साथ चौरासी सिद्ध होते थे जो महासिद्ध हुआ करते थे। उन्होंने इस मंत्र की उत्पत्ति की, उन्होंने इस मंत्र को प्रारंभ किया और उन्होंने लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त की और वह कृपा सभी मनुष्यों के लिए सुलभ कर दिया। तो इसके जो ऋषि हैं, देवता हैं, वो नाथ जी हैं। नौ नाथ और चौरासी सिद्ध हैं। चौरासी सिद्ध अर्थात चौरासी योनि भी है। तो नौ नाथ चौरासी सिद्धों की दुहाई, दुहाई गुरु जी की, जिन्होंने इस मंत्र का शब्द में प्रदान किया, जिन्होंने इस मंत्र को उत्पन्न किया, उन गुरुदेवों की भी दुहाई दी गई। तो इस प्रकार से इस मंत्र का अभिप्राय ये है और इसका जप का विधान क्या है आपको बता देते हैं। अब मैं आपको साबर Laxmi mantra के जप करने का और माला का विधान बताऊंगा। लक्ष्मी माता के इस साबर मंत्र को जाप करने के लिए कांच का माला हो, स्फटिक का माला हो या मूंगे का माला होना चाहिए। इसका विधान यह है कि एकदम ब्रह्म मुहूर्त में या संध्या काल में जब आपको समय मिले, सफ़ेद बर्फी लक्ष्मी जी के नाम से भोग रखा जाता है, घी का दिया जलाया जाता है और सामने बैठ करके पांच माला चालीस दिन तक जाप करना होता है। चालीस दिन के जाप में ये मंत्र सिद्ध हो जाता है और असर दिखाना शुरू कर देता है। अगर आपको लंबे समय तक मंत्र का असर चाहिए तो आपको इसे नित्य प्रति एक माला जप करना चाहिए। इस मंत्र का जाप किसको किसको करना चाहिए? जैसे धन की वृद्धि नहीं हो रही है, घर में धन नहीं रुकता है, या कर्जा हो गया है, या कोई संपत्ति आनी है और रुकी हुई है, या चाह के भी नौकरी चाकरी इसमें छोटी छोटी बाधाएं आती रहती हैं, रुकावट बनती रहती हैं, ऐसे कार्यों के लिए ये बहुत ही अच्छा कार्य करती हैं और अत्यंत लाभ देती हैं हमारी लक्ष्मी माँ। आप लोग भी लाभ लीजिए। राधे राधे।